आज की इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं लैपटॉप और Pc के shutdown करने के शॉर्टकट तरीके के बारे में। आप नॉर्मली जब Pc और लैपटॉप को shutdown करते हैं, जैसे windows 8 में जो shutdown का प्रोसेस है, आप यहाँ कॉर्नर पे जाते हैं, इसके बाद आप यहाँ सेटिंग्स में जाते हैं, इसके बाद यहाँ पे आपको पावर का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करके यहाँ से आप shutdown करते हैं। या एक नॉर्मल जो है शॉर्टकट की आप यूज़ करते हैं, जैसे अल्ट प्लस एफ फोर बटन का यूज़ करके आप विंडोज़ को या Pc को shutdown करते हैं। लेकिन आज के इस वीडियो में आपको इससे भी आसान तरीका बताने वाला हूँ लैपटॉप और Pc को shutdown करने के लिए। इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको जाना है राइट क्लिक करना है, इसके बाद आपको जाना है न्यू पे, इसके बाद यहाँ पे आपको जाना है शॉर्टकट पे और इसमें टाइप करना है स्लाइड टू shutdown. इसमें टाइप करना है slide to shutdown. Slide to shutdown click करने के बाद इसके बाद जाना है नेक्स्ट पे। इसके बाद यहाँ पे आपको स्लाइड टू shutdown के बाद आपको सिर्फ एक चीज़ लगाना है, डॉट ई एक्स ई लगा देना है। क्या लगाना है, dot E X E. Dot E X E लगाने के बाद इसको करना है फिनिश। इसके बाद अब इस जो शॉर्टकट एक क्रिएट हो गया है आपके डेस्कटॉप पे, इसको जैसे ही आप डबल क्लिक करेंगे तो आपके एक सामने विंडोज़ ओपन हो जाएगा। इसको जैसे ही आप स्लाइड नीचे स्लाइड करेंगे तो आपका Pc जो है, लैपटॉप या Pc shutdown होने लगेगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल, चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए।